नमस्कार, Medical Mike में आपका स्वागत है। सर्दियों में गीजर के पानी से नहाने वाले हो जाएं सावधान, वरना हो सकता है ऐसा। ठंड आते ही लोग गीजर का इस्तेमाल करने लगते हैं, क्योंकि सर्दी के मौसम में नहाना बहुत से लोगों के लिए सबसे चैलेंजिंग टास्क होता है। ऐसे में अगर आप भी सर्दियों में ऐसा करते हैं तो आपको कुछ सावधानियां बरतने की ज़रूरत है, क्योंकि इन टिप्स को फॉलो नहीं करने पर कुछ मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। नहाते समय ठंड से बचने के लिए गर्म पानी का इस्तेमाल भी काफ़ी अहम हो जाता है, इसलिए अगर आपके घर में गीजर लगा है तो उसका इस्तेमाल करने के बाद उसे बंद करना न भूलें, क्योंकि ज़्यादा गर्म होने से गीजर फटने का खतरा रहता है। हालांकि नई तकनीक वाले Automatic Geyser में पानी गर्म होने के बाद वो ऑटो मोड में बंद हो जाता है, लेकिन अगर आप पुराना गीजर यूज़ कर रहे हैं तो समय पर गीजर का स्विच ज़रूर ऑफ कर दें। अगर गीजर कई साल पहले लगवाया है और वो पिछले सीज़न के बाद पहली बार इस्तेमाल होने जा रहा है तो आप बिना Servicing के अपने गीजर का इस्तेमाल न करें। गीजर का Wire अगर Copper का नहीं होगा तो उसके फटने की संभावना ज़्यादा है। गीजर लगाने के बाद ये चेक करें कि अर्थिंग सही है या नहीं। कई बार लोग पैसा बचाने के लिए सस्ता और कम चलाऊ गीजर खरीद लेते हैं, जबकि वो अच्छी तरह से जानते हैं कि सस्ता गीजर पूरी तरह से सेफ नहीं होता है। ऐसे में गीजर खरीदते समय ISI Mark वाले गीजर का चुनाव करें। साथ ही गीजर को Bathroom में फिट करने के लिए मैकेनिक को की मदद लें और खुद गीजर फिट करने से बचें। इससे गीजर ब्लास्ट होने की संभावना न के बराबर हो जाती है। गीजर का Wire अगर Copper का नहीं होगा तो उसके फटने की संभावना ज़्यादा है। गीजर लगाने के बाद ये चेक करें कि अर्थिंग सही है या नहीं। सर्दियों का सीज़न शुरू होने से लेकर अभी तक देश भर में गीजर के फटने की कई खबरें आ चुकी हैं। ऐसे में आपको भी बेहद सावधान रहने की ज़रूरत है। बिजली के झटके से बचने के लिए आप करीब 10 से 15 मिनट पहले गीजर का स्विच ऑन कर लें और पानी गर्म कर लें। अगर आपको ज़्यादा पानी की ज़रूरत है तो बाल्टी में भी स्टोर कर सकते हैं। गीजर यूज़ करते वक्त आपको बिजली का झटका न लगे, इस बात का खास ख्याल रखें। इसके लिए नल चलाते वक्त या शावर से नहाते समय कभी भी गीजर का स्विच ऑन न करें। गीजर को बच्चों की पहुंच से दूर रखने की कोशिश करें। कई बार गीजर छूने पर बच्चों को करंट लगने का खतरा रहता है, इसलिए गीजर को Bathroom में थोड़ी ऊंचाई पर लगवाएं। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए Medical Mike. साथ ही हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।